आप देख रहे हैं SDN News गुद्धे की बार आपके साथ करने का भरोसा दिलाया सरकार को आड़े हातों लेते हुए जमकर बरसे बार के मुआपजे पर बरसते हुए कहा कि सरकार बार के नाम पर हजार रुपए लेते हैं और 90 प्रतीशत घर ले जाते हैं खुले शब्दों में सरकार को मौत का सौधागर कहा इस दर्मियान पूरे भ्रह्मन में हमारे समवदाता तहजीब उनके साथ नाव पर सबार रहे जो इस्थिती है अठारा जीले बार से कंप्रिट प्रुभावित लगभग तीन लाग पच्पन हजार पैथिस हजार करूर रुपिया पांच लाग पैथिस हजार करूर रुपिया है अधार सरकार ने खर्च किया है तीस सालों ने दोनों एवा दो हजार करूर रुपिया लगवर फार साल करता है पार आस तब पर आज तक कोई सुलुशन आधाने नहीं निटा बोलता है कि डी जास्टर है मैं कहता हूं कि नीटा डी जास्टर कि नेटा कहते हैं कि नियती है मैं कहता हूं कि वो इंजार करता है और उलसम मनाता है उन्हें लूटने की प्रविर्टी बनी विए सालों बना है यह जो सब से बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि आम जनता भी मान लिया है कि हमको तीन मेना बार में रहना है और सिस्टम और नेता इसको कि अपने घर के लिए अपनी राज़िती के लिए इस्तमाल करता है बार आप लगान फुरी करें हर परस्तिति किसी भी परस्तिती में एक पक्का मकान को ड्यालाग रुपिया उसको एक लाग जानवर छती पूर्ती 40,000 और सभी तरह के लौन को आप माप करें और उसके बाद तीन महिने हर वेक्ति को 25,000 रुपिया महिना और 20 कुईंटल अनाज आप तीन महिने के लिए आपने भी ताकि वो अपनी जिन्दगी अपने भच्चे और अपने परिवार की जिन्दगी जी सके आपने क्या किया राहत के नाम पर आपने लुट लिये तो नादी के भीतर कहीं राहत नहीं कहें कि अपने आप बार बार कहते हैं कि हम हमारा बांध सुरक्षी ते और इस बार 40 से उपर बांध तूट लिए आठ जगा तो जंजार्पुर में तूटा 11 जगा तो शिभर में तूटा 13 जगा सितामडी में तूटा 7 जगा मदवनी में तूटा 3 जगा सुपोल में तूटा 4 जगा फार विस गन तूटा अररिया में तीन जगा तूटे चालीस से उपर बांधे तूट गई जिम्मेदारीत है क्यों नहीं तूटा का मुकदमा क्यों नहीं लगा कौन है पदा देखा जी मदवनी में दो दो चार मिनिस्टर हैं दो मिनिस्टर संजय जा और शिचाई मंत्री है और दूसरा आपदा मंत्री है जो दोनों अभी तक आप बड़ने पर खास नहीं किया से क्या कर रहना है कि अभी तक उसने रिजाइर नहीं किया और चार सो से उपर मौत हो चुकी अभी तक तो हमारी नियती मग नहीं किया गया है हम किस्मत में लिखा के घरीब हम आदमी और मिडिल क्लास और किसान आया कि हम हर साल हमारी जिन्दी नियती पर छोड़ दें और आप उत्सब मनाईए आप रूपिये आप एंटी रोजन पर भी काम कीजिए तो करोरो अर्वों और फ्लड फैटिंग के नाम पर आप हजारों करोड कमा लिए और उसके बाद राहाग के नाम पर 90% अपने घर ले जाईए 10% दो दिनों में कोई खाया कोई नहीं खाया किसी के बच्चे खाय किसी की मां खायी फिनिश्ट यह सरकार यह विपज यह सब लोग मस्त यह सब लोग मस्त इनने कोई लेना देना नहीं है आम आद्मी की तरास्तगी से यह लोग मोद के सोदागन है इंसानियत के दुसमन अपरादी है इनने ताओं पर अपरादी वो करमा चलना चाहिए अब हलाग मुझे एक बात समझ में नहीं आई है कि नितीजी कहते हैं कि हम सक्षा में हम खुदी बार से नहीं पटलेगा और एक तरफ मोधी जी है गोट कहां गिरेगा मौधी बांघ्रेगा मोधी बात से मरेगा कहां मोधी कि बुट कहां गिरेगा मोधी आप ब拉 दयावन और बहुत आप पाकिस्तान इंदुस्तान और अफ़नानिस्तान में क्या अब नभी पटनाय को अजारों क्लोड रुपया दे दिए आप असाम के मुकमंतरी से बाचित के फॉन करके और इतने दिनों बाहर हो गए लगबग 16 दिन 17 आपने एक ट्वीट नहीं किया सारे 300 बच्चे जब मरे तब आपकी सब्वेतना चागी थी शीखर दमन के लिए जगा लेकिन विखायों के लिए नहीं जाए कभी आपके मंतरी एसकोर पूछते हैं पाकिस्तान कभी आपका मंतरी जब हम पर लाठी चलता है तो आपका मंतरी पटना में लाठी चल रहा था हम लोग पर बोरी चल लई थी आपके मंतरी रिती को संसे घल्वयां कर रहे हैं फिर आपके आपके शुसिमोधी नाज देख रहे है ते इस खूर में उसके बाद चले के फिक्चर देखने के लिए कि ऐसे लोगों को क्या राइट है भाई कि क्या राइट है से लोगों को समाद में जीने का रहा ने का चुलू भर पानी में डुपके मर जाना चाहिए सुसिप मोदी सब आपको अठार जीले लाखों लोग और आप पिक्चर देख रहे हैं तीन गंटे आप देखिये ना बाद में देखिये आप पूरा जीने कहा नंग लिए लेकिन जो जिम्मेदारी आपने लिए आप एक जीले तक नहीं गए और नितीजी आपका तो राइट बनता था आप तो मांग लीजिए आप कब बांग येगा आप दोनों आदमी के अंकारों की बीच में हमको क्यों फजा के रखें वह विहार को और हलात इतने बुड़े हैं अभी तो परमान बक्रा कंकई मानंदा अभी उपान की हो अभी तीन मेंना हमें प्रसान करेगा आपने मेगा सिवित की वेवस्ता नहीं की आपने मेगा मेडिकल कैम की वेवस्ता नहीं की आपने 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 को बचाने के लिए नौ की वेवस्ता नहीं की और सारे पदादिकारी आपके लूट रहे हैं सर परशासर ने रिपोर्ट दे रही है कि यहां सारा चीज इंतिजाम किया हुआ मगर ऐसे कुछ जमीन तो कुछ भी नहीं दिखता है बैया अभी मुकमंत्री जी गय थे अली नगत रेट कार्पेट विशाये गया उनके दुलभार नहीं है दो मिनत के लिए बाठ पिरित से मिले तक नहीं अभी दो दिन पहले मुकमंत्री जी आये थे चांपूर सर 40 मिनत धाली में चावल दे करके दाल नहीं दिया गया कि मुकमंत्री आएंगा तब दाल दिया जाए इससे बड़ा संबेदन हींता और कुछ हो सकता गया और उसके बाद मुकमंत्री जी मात साथ मिनट टुक्या रूर के चले गए देखने तक नहीं गया है कि लाज़्डिती कर रहा है करने मैं 6,000 रुप्या बेज रहा हूं 6,000 रुप्या में सोचाले नहीं बनता है यह 2,000 रुप्या पदादिकारी ले लेगा 4,000 उसको मिलेगा जो नाम तय करता है नाम तय करेग आपके बचे 6,000 में एक दिन खाना खा लेंगे क्या नेता जी इन लोगों को अभी लोग स्वक्ष्टा अभियान चला रहे तो इस वक्ष्टा अभियान लोग सभा के भी तक अब एक दिन में 3 करों रुप्या खर्च होता है लोग सभा में सफाई पर नेता जी लोग को सफाई कर रहे हैं आइवास क्या दिखा रहे हैं इन लोग के पड़िवार को भाल बच्चे को जिनके लिए इन लोग जीवर खड़ने में परिशान है लूपने के बाद और इसी पैसे से अभी चुनों लड़ेंगे 2020 में जद्दा को 5500 रुप्या देगा और इसी पैसे से चुनों भी लड़ ड़ 근데 गाने और करेंगे भगमान की मंजुरती एल्ला की मंचुूर यह इता नियती तुम्हारीयली की वीति сказал Monitor बनादिकारी और बरे बरे लोगों का बाल बच्चा क्यों नहीं मुझता यह पड़िवार क्यों नहीं डूपता गरीब का ही लोग क्यों मतलब वह भी नियती लिखा गाया है सब्सक्राइब नियती बिल्कुल ठीक तो सीधा मेरा अरोप है कम्प्लिट रूप से यह मान भी आपदा है प्राकृतिक आपदा नहीं है डिजास्टर भर्मान नहीं है डिजास्टर नेता है इन डिजास्टर यह डिजास्टर लोग जब तक जिन्दा रहेंगे ना इन लोग को जन्ता के हवाले कर देना जाए सर 2017 में जो लोग डूबे थो उनको अभी सहलाब आया था तब पैसा दिया गया था डूबने वाले को चारचार लाग का चेक अब भया मुझे नहीं लगता उसको दिया गया होगा और इस इलाके में पुस्टमाटम की संख्याहीं तो बहुत कम होती है एक तो अलब संख्या कोने के कारण वे दूसरा तुरंत में तौरित कोई चीज होता नहीं लास मिलता नहीं है लास मिलता भी है तो चार दिन पास पुस्टमाटम नहीं किरा पाता है लोग अपने बच्चों को बचाएगा लोग नदी के भीतर बक्री बचाने में गाय और भैज बचाने में लगे राजा उनको लगता है भैज बचा लेंगे तो करके दिन मेरा बच्चा उससे जी लेगा और गौह से निकरता नहीं है गर कि दर दो कि कब मिलेगा अच्छे हमें तो नहीं है इसलिए कि बड़े जुद्ध की जौरत है सन 42 और 47 से भरे करांती की जौरत है यह मुक्ति चाहिए आजादी बाठ से आजादी सभी बांद 18 साल 30 साल से उपर उसकी आयू हो चुकी है और उसके नाप पर करोरो और वो लूट रहे हैं वो बांद तो चुटेगा और हमें नासुर बनाएगा फरका कि स्थितिवाई भीमनगर कि स्थितिवाई है कि खतम करिये ना वीमनगर को तो हालात बहुत बुरे हैं एक बड़े जुद्ध की जौरत है मैं पियायल फाइल सुप्रिम कोर्ट में किया हूं चालिस सालों के अंदर जितनी बांदें टूटी है मैंने कहा मैंने रिक्वेस्ट किया है कि सारा पैसा पदाधिकारी ठेकिदार और नेताओं का एटाज कीजिए 302 का मुकर्मा जब जब बाड़ आया तब तब आप सिचाई मुंत्री पर फाइर कीजिए इनको सजा दीजिए मौत की और इन लोगों से संपत्ति वसुली है और बाद से मुक्ति कम मिलेगी हम सुप्रीम कोर्ट साइद मुझे लगता है कि एकार सब्दा के अंदर ये दो सब्दा के अंदर बहास होनी चाहिए हम छोड़ेंगे नहीं लोग सरक से ले करके नियाले तक लड़ेंगे और कोशी सिमांचल और मित्लांचल लगभग 26-27-28 जीला और गंगा के किनारे को ले लू तो लगभग 32-32 जीला गंगा, सोन, गंड़ा, कमला, भुती, बलान, कनकई, माननदा, कोशी, परमान, बकरा, शर्चन, मैं इस नदी को ले लू तो यह नदी आज हमारे लिए मौत का सबब बना है और इसके पीछे सिर्फ नेताओं का सबसे बड़ा रूल है क्योंकि नेताओं ने इस बार को नदियों को अपने कमाने का जड़िया मालिया, लूटने का जड़िया मालि शिचाई विभाग ही है, बिहार में जो सबसे ज़्यादे लूट का अड़ा बड़ा हुआ है, इसलिए नेताओं को लगता है कि इन चीजों से उनकी सियासत और गोंट पर कोई असर नहीं पड़ता है, लोग इसको डियास्टर गरीब आदमी भगवान की देन मान लेते हैं और नेता को लगता है कि दस किलो चावल और पांच किलो आटा पहुचा के हम अपनी फीट धप धपा लेते हैं, हमारी विल्ली हमीशे मियों कि बांच जाने परसोती के हाल, इननों को नदी के भीतर एक महिना रखे नेताओं को पन्नी के नीचे, तब परसब का पीरा का पत प्राइब नेताओं किलो मिया